You all. बेटे चैप्टर नंबर 18 था एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स, इसका लास्ट टॉपिक रह गया है न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। और न्यूमेरिकल्स इसके जो हैं वो आप लोगों का क्लास का जो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है उसमें हमने पीडीएफ फाइल शेयर कर दी है, वहाँ से आपने न्यूमेरिकल्स करने हैं, ठीक है। और न्यूमेरिकल्स भी और चैप्टर के अंदर से जो टॉपिक्स करवाए गए हैं ये सारे के सारे अकॉर्डिंग टू स्मार्ट सिलेबस हैं, ठीक है। तो आपने यही यही टॉपिक्स प्रिपेयर करने हैं और साथ यही न्यूमेरिकल्स तैयार करने हैं। तो हमारा लास्ट टॉपिक था न्यूक्लियर फ्यूजन। आप लोगों ने जब न्यूक्लियर फिशन पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि कोई बड़ा न्यूक्लियाई होता है जो ब्रेकअप होके दो छोटे न्यूक्लियाई में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और उस प्रोसेस को आपने कहा था न्यूक्लियर फिशन। और उसमें आपने ये पढ़ा था कि जो हमारे पास रिजल्टेंट न्यूक्लियाई आता है उसका मैस रिएक्टिंग न्यूक्लियाई से कम होता है, ठीक है। यानी कि जो बड़ा न्यूक्लियाई था उसका मैस ज़्यादा होता है, ठीक है, और उसके ब्रेक होने से जो बाकी दो न्यूक्लियस आते हैं उनका मैस क्या होता है, कम होता है। उसकी रीज़न क्या थी कि मैस का कुछ पार्ट क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में। <clears throat> तो बिल्कुल ऐसा ही न्यूक्लियर फ्यूजन में होता है, लेकिन ये फिशन का अपोजिट प्रोसेस है। फिशन में क्या होता था, बड़ा न्यूक्लियाई ब्रेक होके दो छोटे में कन्वर्ट होता था। फ्यूजन में दो छोटे न्यूक्लियाई कंबाइन होके एक बड़े न्यूक्लियाई में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप फ्यूजन को डिफाइन करेंगे। The two light nuclei combine to form a heavier nucleus. दो लाइट न्यूक्लियाई होते हैं जो कि कंबाइन होके क्या बनाते हैं, heavier nucleus. This process is called nuclear fusion. इस प्रोसेस को कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। अब इसकी इक्वेशन देख लें। इक्वेशन में एक ड्यूट्रियम है यानी कि हाइड्रोजन का आइसोटोप जिसका एटॉमिक मास क्या होता है, टू होता है, और दूसरा क्या है, ट्राइटियम। ड्यूट्रियम और ट्राइटियम का रिएक्शन हुआ और इन्होंने हीलियम पार्टिकल यानी कि जिसे क्या कहा जाता है, अल्फा पार्टिकल, हीलियम प्रोड्यूस किया, साथ न्यूट्रॉन है और साथ एनर्जी आ गई, ठीक है। इस प्रोसेस में भी क्या होगा कि जो हमारे पास फाइनल न्यूक्लियाई बनेगा इसका मैस कम होगा, जबकि जो रिएक्टिंग न्यूक्लियस होंगे, न्यूक्लियाई होंगे जिनका रिएक्शन हो रहा है, अगर हम इन दोनों के मैस को कंबाइन करें तो इनका मैस ज़्यादा होगा, इसका मैस कम होगा। रीज़न इसकी भी यही है कि according to mass energy relation, जिसे आप आइंस्टाइन इक्वेशन भी कहते हैं, E is equal to M C square, आपने पढ़ा हुआ है पहले कि according to energy mass energy equation क्या होता है कि एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है मैस में और मैस कन्वर्ट हो जाता है एनर्जी में, ठीक है। तो ये दोनों क्या होते हैं, कन्वर्टेबल होते हैं। तो इसी वजह से इन दोनों का मैस अगर हम ऐड करें, ये ज़्यादा और ये कम होगा। क्यों? क्योंकि जब ये दोनों फ्यूज़ हुए, ये दोनों ज्वाइन हुए एक दूसरे से, इन्होंने रिएक्ट किया, तो ये दोनों कंबाइन होके हीलियम बनाएंगे और साथ ही रिएक्शन करते हुए कुछ एनर्जी रिलीज़ होगी। एक्चुअली वो मैस था <coughs> जो मैस कन्वर्ट हो गया एनर्जी में, ठीक है। तो यहाँ पे साथ आपने ये स्टेटमेंट भी लिख देनी है कि मैस ऑफ द प्रोडक्ट, ये है प्रोडक्ट हीलियम, ठीक है, mass of the product is less than mass of the reacting nuclei. जो प्रोडक्ट एलिमेंट आया है, प्रोडक्ट न्यूक्लियाई आया है, इसका मैस क्या होगा, लेस होगा रिएक्टिंग न्यूक्लियाई के मैस से। इन दोनों के मैस को जब कंबाइन कर दिया जाएगा। According to mass energy relation the loss in mass converted into energy. और मैस एनर्जी इक्वेशन के अकॉर्डिंग क्या हुआ कि जो मैस में लॉस हुआ है वो किस में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी में। साथ आप इस इक्वेशन की जो हमने यहाँ इक्वेशन लिखी है और ये प्रोसेस हमने एक्सप्लेन किया है, इसकी आप यहाँ साथ डायग्राम देख लें। ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। ड्यूटेरियम में क्या हुआ, एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन, ठीक है, यहाँ क्योंकि sum of neutron and proton होते हैं और ये सिर्फ क्या होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं, हाँ सॉरी प्रोटॉन होते हैं। तो यहाँ पे प्रोटॉन हो गया एक, और इसमें से जब हमने एक प्रोटॉन निकाल दिया तो एक ही न्यूट्रॉन रह गया, ठीक है। और यहाँ भी ऐसा ही है, न्यूट्रॉन हो गए दो, प्रोटॉन हो गया एक, तो जब हमने ये एक प्रोटॉन निकाल दिया तो बाकी यहाँ कितने न्यूट्रॉन रह गए, दो। अब जब ये कंबाइन हुए, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, इन दोनों का रिएक्शन हुआ, जब ये कंबाइन हुए तो इन्होंने एक बड़ा न्यूक्लियाई बनाया, ठीक है। वो बड़ा न्यूक्लियाई क्या कहलाया, हीलियम, जिसमें दो प्रोटॉन आ गए, दो न्यूट्रॉन आ गए। इसमें से देखिए दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन हीलियम में चले गए, बाकी सिर्फ एक न्यूट्रॉन रह गया, वो सेपरेट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास हीलियम पार्टिकल बना, साथ एक न्यूट्रॉन आया और साथ ही क्या हुआ, एनर्जी इमिट हुई, ठीक है। अब वो कहता है कि, अ, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है, अगर हम इसके यूजेस देखना चाहें कि ये कहाँ यूज़ हो रही होती है, जिस तरह आपने फिशन, न्यूक्लियर फिशन रिएक्शन जो आपने पढ़ा था उसमें आपने देखा था कि न्यूक्लियर फिशन का प्रोसेस जो है वो हम यूज़ कहाँ करते हैं, एटम बम्स बनाने में, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह न्यूक्लियर फ्यूजन जो है, जो हमारे पास सोलर एनर्जी आ रही होती है, यानी कि ज़मीन पे सूरज से जो एनर्जी पहुंच रही होती है, ये न्यूक्लियर फ्यूजन का रिजल्ट होता है। वहाँ पे क्या हो रही होती है, फ्यूजन हो रही होती है, जिसके रिजल्ट में एनर्जी रेडिएट होती है और वो ज़मीन तक पहुंचती है। तो energy coming from the sun and stars is supposed to be the result of fusion reaction.
सन से या स्टार से जो एनर्जी आ रही होती है वो क्या कंसिडर की जाती है कि कहाँ से आ रही है, फ्यूजन रिएक्शन के रिजल्ट में वो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही होती है, ठीक है। और temperature at the centre of sun is 20 million kelvin. जो सन होता है, सन के सेंटर में टेम्परेचर जो है वो 20 मिलियन केल्विन, यानी कि इतना हाई टेम्परेचर और इतना हाई प्रेशर होता है सन के सेंटर में। सन सरफेस पे क्या होता है, टेम्परेचर और प्रेशर इतना हाई होता है कि वहाँ पे, अ, हाइड्रोजन एटम जो है वो क्या करता है, कन्वर्ट होता है हीलियम में। जिस तरह आपने ये इक्वेशन पढ़ी कि हाइड्रोजन के जो एटम्स हैं वो किस में कन्वर्ट हो रहे हैं, हीलियम में, ठीक है, और साथ ही एनर्जी रेडिएट हो रही होती है, ठीक है। जिस तरह आपने बाकी, अ, स-, स्टार्स का पढ़ा था कि क्या एक्चुअली ये होते क्या है, गैसेस की बॉल्स होती हैं, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह से सन भी गैस की एक बॉल है और उसमें हाइड्रोजन और हीलियम ज़्यादातर पाए जाते हैं। हाइड्रोजन और हीलियम का मिक्सचर जो है गैसेस का वो सन बनता है उन दोनों के मिक्सचर से, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा होता है कि कंटिन्यूसली ये रिएक्शंस हो रहे होते हैं, हाइड्रोजन कन्वर्ट हो रहा होता है हीलियम में, हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट हो रहा होता है, साथ एनर्जी इमिट करता जा रहा होता है, हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होता है, साथ एनर्जी इमिट करता जा रहा होता है, ठीक है। और जैसे ही ये इसमें कन्वर्ट होता है तो साथ ये एनर्जी जो इमिट होती है ये क्या होती है एक्चुअली, पॉजिट्रॉन्स और अल्फा पार्टिकल्स इमिट होते हैं। ये भी एनर्जी पार्टिकल्स ही हैं, जिस तरह आपने अल्फा बीटा गैमा पढ़े थे एनर्जी पार्टिकल्स थे, पॉजिट्रॉन्स भी एनर्जी पार्टिकल्स हैं, ठीक है। तो इस रिएक्शन के नतीजे में क्या होता है, अल्फा पार्टिकल्स और पॉजिट्रॉन्स इमिट होते हैं जो कि ज़मीन तक एनर्जी की फॉर्म में पहुंच रहे होते हैं, ठीक है, जिसे हीट एनर्जी कहा जाता है, जो सन से अर्थ तक हीट पहुंच रही होती है। सन रेज जो होती हैं वो एक्चुअली क्या होती है, वो एनर्जी होती है जो इस प्रोसेस में इमिट या रेडिएट हो रही होती है, ठीक है। और इस तरह के एक प्रोसेस में कितनी एनर्जी रिलीज होती है, 25.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। लेकिन अर्थ तक ये सारी की सारी एनर्जी नहीं पहुंचती, सिर्फ इसका बिल्कुल माइनर सा पार्ट जो है वो अर्थ तक पहुंचता है। और उम, इसके अलावा जो 15% तकरीबन ऐसी होती है जो रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है, ज़मीन तक आती है लेकिन रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। 30% ऐसी होती है जो इवेपोरेशंस के लिए यूज़ होती है, जहाँ जहाँ दरिया होते हैं, समंदर होते हैं, लेक्स होती हैं, वहाँ से क्या होता है सारे एनर्जी वहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर और वो फिर इवेपोरेशन के लिए यूज़ होती है, ठीक है, जिसकी वजह से फिर रेन फॉल होता है, ठीक है, रेन होती है। तो इस तरह सन पे जो रिएक्शंस हो रहे होते हैं और वहाँ से जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही होती है वो सारी की सारी अर्थ तक नहीं पहुँचती, बल्कि उसका बिल्कुल माइनर सा पार्ट अर्थ तक पहुँचता है। और वहाँ पे जो एनर्जी रेडिएट हो रही होती है वो टोटल होती कितनी है, 25.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो ये आपके चैप्टर का लास्ट टॉपिक था न्यूक्लियर फ्यूजन। सारे न्यूमेरिकल्स भी हो गए, चैप्टर के टॉपिक्स भी सारे कवर हो गए।
ये चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर कर लें। इसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम चैप्टर नंबर सेवनटीन स्टार्ट करेंगे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। उसको भी हम स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग सिर्फ सिलेक्टिव उसके टॉपिक्स करेंगे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में फिर जो है वो हम चैप्टर नंबर सेवनटीन स्टार्ट करेंगे। अल्लाह हाफिज़ बेटे।